और आइए अब बात करते हैं एक ऐसी शख्सियत से जिनके लिए हमने ये विषय निर्धारित किया है, हार के आगे जीत। हम बात कर रहे हैं जयाप्रदा जी की। जयाप्रदा जी के बारे में मशहूर फिल्मकार सत्यजीत रे ने कहा था कि इनसे खूबसूरत महिला देखने को शायद ही मिलेगी। चाहे आप सरगम की बात करें, चाहे फिल्म शराबी की बात करें, आप इनके अभिनय को कभी नहीं भूल सकते। लेकिन मैं एक छोटी सी बात आपको बताना चाहता हूं। चौदह साल की उम्र में जब जया जी ने पहली बार अपने स्कूल के फंक्शन में नृत्य किया था तो उन्हें एक फिल्मकार ने देखा। तीन मिनट का फिल्म का सीक्वेंस था जिसके लिए उन्हें महज दस रुपए मिले थे, दस रुपए। लेकिन आज वही जयाप्रदा सांसद रह चुकी हैं, चार पार्टियां बदल चुकी हैं, चुनाव हारी हैं, लेकिन चुनाव के आगे भी बहुत कुछ है। जया जी, न्यूज़ नेशन पे बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आजम खान के मुकाबले खड़ा होना कोई मजाक नहीं है। आप न सिर्फ खड़ी हुई बल्कि बहुत मजबूत मुकाबला भी आपका रहा। कैसा रहा वो सफर आपका और क्या एक तरह से आज वो चुनाव आपके लिए कैसा है?
सबसे पहले मैं ये बताना चाहती हूँ कि आज इस प्रोग्राम में मुझे आप सबने मुझे बुलाया, निमंत्रण दिया, उसके लिए मैं धन्यवाद कहना चाहती हूँ। और यहाँ पे बहुत सम्मानित अतिथिगण और आपके न्यूज़ चैनल के परिवार सभी यहाँ पे उपस्थित हैं। उनको मैं सबसे पहले आपके जो सवाल है, ये सवाल चुनाव के बाद
जी।
मैं पहली बार आपके बीच में आई हूँ और इस चैनल में आना मुझे बहुत ही गर्व महसूस हो रहा है।
जी।
दूसरी बात ये मैं बताना चाहती हूँ कि जो चुनाव,
जी।
ये चुनाव चुनाव के जैसे नहीं, ये जंग जैसा था। और भाषा के परिभाषा जिस तरह इस्तेमाल करना है महिला के ऊपर, ये ऐसे जो इंसान जो इंसान से मुझे टकराना हुआ, तो ये मेरे लिए एक कभी-कभी सोचती हूँ कि ज़िंदगी में ऐसे कभी मौका कभी नहीं आना चाहिए, लेकिन समाज को ये दिखाने के लिए ये जो चुनाव के प्रक्रिया हुआ, समाज में एक आईना की तरह है।
जी। जी।
क्योंकि अगर मेरे साथ हो ये ना होता तो शायद उस इंसान का कैरेक्टर कैसा है ये लोगों को पता नहीं चलता।
जी।
मैं ही हमेशा जब जब चुनाव हो रहा था उस वक्त मैं लोगों को कह रही थी कि मेरे ऊपर ये हादसा हो रहा है, मेरे ऊपर हमला हो रहा है, मेरे ऊपर ये उन्होंने टिप्पणी किया, लेकिन लोग ये सुनने के लिए तैयार नहीं थे। लेकिन इस बार जिस तरह उनके स्तर गिरकर उन्होंने जो टिप्पणी की है उसको लेकर सारे देश में रिएक्शन हुआ, महिलाओं में आक्रोश, और ये सब होने के बावजूद भी फिर भी फिर भी पता नहीं क्यों उन्हीं को वोट देते हैं लोग।
जी। थोड़ा अटपटा नहीं लगता है? जिस व्यक्ति को आपने हमेशा भाई कहा, वो व्यक्ति आपके बारे में ऐसी ऐसी बातें कह गया जो सभ्य समाज में कोई भी पुरुष किसी भी महिला के बारे में नहीं कह सकता, लेकिन फिर भी रामपुर की जनता ने उस व्यक्ति को चुना। क्या मानसिकता है?
देखिए, हम कितना भी इस समाज में हम कहते हैं कि आ, हम लोग धर्म के बारे में नहीं बोलेंगे, हम लोग जात के बारे में नहीं कहेंगे, हम सब एक साथ जुटकर इस नए निर्माण के, इस नए समाज को बनाने के लिए कोशिश करेंगे।
जी।
लेकिन जब जब चुनाव होता है तो ये अनिवार्य है कि यहाँ पे जात धर्म से ही चुनाव लड़ते हैं। मैं कितना भी दो बार सांसद रही रामपुर के संसदीय क्षेत्र में, उस धरती महान है और रामपुर के जनता महान है।
जी।
अगर वो अच्छे नहीं होते तो मुझे दो बार मुझे सांसद नहीं बनाते। बट बात ऐसा नहीं था, बात इसमें था कि उस आंकड़े की, क्योंकि उसमें समीकरण अलग था और प्रदेश में और ज़िलों में इस आंकड़ों से अलग हम लोगों को चुनाव लड़ना है।
जी।
इससे पहले मैं निर्दलीय थी, अपने पार्टी में मैं पराई थी, समाजवादी पार्टी में होते हुए भी मैं विरोधी आजम खान साहब को मैं मुकाबला करते हुए मैं चुनाव जीत कर आई।
जी।
अब मैं नई थी पार्टी में, भारतीय जनता पार्टी में। सत्रह दिन में मुझे इस चुनाव में मुकाबला करना पड़ा और वो भी आजम खान जैसे लोगों के। तो आज इसमें मैं ही एक मिसाल बनना चाहती हूँ कि हम भी किसी से कम नहीं हैं, भले ही हारे हों, लेकिन जिस तरह आपने, मैंने, मैं आपसे आते ही मैंने कहा कि शायद इस प्रोग्राम में मैं फिट नहीं हूँ, लेकिन जिस तरह आपने लिखा है कि हार के आगे जीत है, तो हमेशा ये हमारे लिए हौसला बढ़ा, बढ़ाने वाली बात है।
जी। बिल्कुल। जी।
तो तो हमारे लिए ये स्फूर्तिदायक है, इसीलिए मैं इस प्रोग्राम में आई हूँ।
जया जी, जब आप चुनाव लड़ रही थीं, ज़ाहिर सी बात है उस वक्त आपका प्रचार भी बड़ा हाई ऑक्टेन था, बहुत सारी बातें हो रही थीं। इस बीच में आजम खान तो आजम खान, उनके बेटे ने भी आपके ऊपर कई तरह की टिप्पणी की। मैं सिर्फ एक शब्द बोलता हूं, अनारकली, आप समझ गए होंगे कि मेरा संदर्भ क्या है। अनारकली का काम रामपुर में नहीं है, क्या मतलब है इसका? कैसे कोई व्यक्ति इस तरह की टिप्पणी कर सकता है? क्या ये एक तरह की ऐसी टिप्पणी नहीं है जो आज ये कहती है कि राजनीति में महिलाओं के लिए जगह नहीं है?
हाँ, यही सवाल मैं जिस चुनाव के मुद्दे पर हम चुनाव लड़ रहे थे, महिलाओं के आस्था के ऊपर, महिलाओं के सम्मान के ऊपर, महिलाओं के उनके अस्मिता के ऊपर,
जी,
उसके जवाब महिलाओं के लिए सम्मान अगर है तो हमारे लिए 33 परसेंट की ज़रूरत नहीं है। हम समाज में 33 परसेंट रिजर्वेशन, 33 परसेंट रिजर्वेशन के लिए हम आ, हम लोग लोकसभा में जाके हम चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, लेकिन यहाँ यहाँ पे एक महिला को उनके अंतर्वस्त्र के बारे में अगर टिप्पणी करके चुनाव जीतना चाहते हैं, उन्हीं को वोट देते हैं, क्या ये समाज कहाँ जा रहा है?
जी,
क्या हमारे जेंडर को इक्विटी, इक्वालिटी के बारे में हम बात करते हैं, क्या आप बताइए कि यहाँ पे समाज में स्त्री का स्थान कहाँ है? ये मैं पूछना चाहती हूँ समाज में, समाज में क्या महिलाओं के लिए या लड़कियों के लिए पढ़ो लिखो आगे बढ़ो, ये हम आगे बढ़ाने के लिए महिलाओं के लिए हो, चाहे महिलाओं को आगे उनके उत्थान एक एक स्थान देने के लिए हम लोग बातें कर रहे हैं।
जी, जी,
और आदरणीय हमारे मोदी जी, प्रधानमंत्री जी इसके लिए कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन ये पुरुष प्रधान जो सम, जो समाज है उसमें ये भी मैं सवाल करना चाहती हूँ कि इसमें अगर जेंडर का इक्विटी आखिर कब आने वाला है? जिस दिन हम लोग, जिस रात को एक बालिका अगर सड़क पे जाती है, वो लड़की अगर सुरक्षित घर वापस आ सकती है, तो उसी दिन हम समझते हैं कि इस समाज में लड़की के लिए एक सुरक्षा की व्यवस्था हुआ है।
जी, एक सवाल आपसे पूछना चाहता हूं, थोड़ा व्यक्तिगत है। जब इस तरह की टीका टिप्पणी आपसे आपके बारे में की जा रही थी, आपको इस बात की कमी महसूस नहीं हुई कि भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व पूरे तरीके से आपके साथ खड़ा नहीं हुआ? लोग अगर बयान देते तो शायद इस तरह की बातें लोग नहीं कर पाते।
ऐसा नहीं है, नहीं नहीं, ये तो आ, शायद आपने उसमें गौर नहीं किया होगा।
जी,
सबसे पहले इस पार्टी से मैं मैं तो नई इस पार्टी में शामिल हुई और मेरे पास इतना समय भी नहीं था।
जी,
जिस दिन मैं पार्टी में शामिल हुई उसके बाद दो घंटे के बाद मेरे जो मुझे कैंडिडेचर के ने उसमें मुझे शामिल किया गया है, रामपुर में ऐलान किया है।
जी।
तो सबसे पहले जिन्होंने इस आज़म खान साहब ने इस टिप्पणी के बाद तो अध्यक्ष जी ने श्री अमित शाह जी इसके बारे में खंडन किया और चुनाव आयोग ने इसके इनके ऊपर एक्शन लिया।
जी।
मैंने गुहर लगाने के बाद ये सब जो एक्शन हुआ है और ख़ास तौर हमारे मुख्यमंत्री जी योगी जी भी इसके लिए इनके लिए खंडन करते हुए उन्होंने हमें समर्थन किया है।
जी। यानी आपको समर्थन मिला भारतीय जनता पार्टी से, यहाँ लोग अच्छे हैं, लोग समझते हैं।
और स्मृति स्मृति ईरानी जी भी, यस, और और भी बहुत हेमाल जी भी किए।
स्मृति ईरानी जी। एक बात पूछना चाहता हूं आपसे, आपका तजर्बा समाजवादी पार्टी में भी रहा और आपका एक कोट है जिसमें आपने कहा कि एक वक्त आया था जब आप सुसाइड करने पर विचार कर रही थी, लेकिन मुलायम सिंह यादव का एक फ़ोन तक आपके पास नहीं आया था। वो दिन और आज का दिन, क्योंकि मैं आपकी आंखें देख रहा हूं, नम हो रही हैं, बता रही हैं कि आपने क्या झेला है, क्या हुआ था उस वक्त।
उस दिन
नहीं, हम समझ सकते हैं वो बहुत ही दुखद वक्त रहा होगा, लेकिन मैं यह सवाल आपके सामने इसलिए रख रहा हूं ताकि आपकी वेदना उन लोगों तक पहुंचे जो समझ सकते हैं कि एक महिला के सम्मान में अगर आप ठेस पहुंचाने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है, और हमारी पूरी संवेदनाएं आपके साथ हैं।
ऐसा है,
जी।
शायद इसी स्फूर्ति से मैं इसी एक महिला के आवेदना, आक्रोश शायद मुझे जिंदा रखा है।
जी।
मेरे जैसे कई लोग इस अच्छे समाज के लिए और समाज के एक खुशी के लिए, समाज के एक नए निर्माण के लिए कई नई पीढ़ियाँ आती हैं।
बिल्कुल।
तो मैं उनको ये बताना चाहती हूँ कि हम पुरुष समाज में हम लोग अगर राजनीति करना हो या हमारे लिए वो शक्ति, वो क्षमता हमारे अंदर नहीं है तो हमें घर में बैठना चाहिए।
बिल्कुल।
चार दीवारों के अंदर हमें घुट घुट के मरना है।
जहाँ यहाँ पे जितने हमारे यंग गर्ल्स बैठे हैं, ये सब पूरी ऊर्जा के साथ काम करती हैं, ये भी बाहर आती हैं, वो मीडिया में काम करती हैं, तो उनको भी पता है कि वहाँ पे क्या कितना रिस्क है, कितना उनके लिए सेफ है और कितना उनको सम्मान है।
बिल्कुल। जी।
मैं ही एक मिसाल बनना चाहती हूँ कि मैं जिस इंसान महिला का आस्था के ऊपर, अस्मिता के ऊपर ठेस पहुंचा सकता है, वो इंसान भगवान से ऊपर नहीं, अल्लाह से ऊपर नहीं है।
जी। बिल्कुल।
इसलिए मैं इसको सबक सिखाना चाहती हूँ और सबक सिखाने के लिए मैं पूरी प्रयास की। देखिए, हार जीत इंसान के हाथ में नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आज कल मैं जीती हूँ, कल मैं जीती थी, आज मैं हारी हूँ, पता नहीं कल जीत सकती हूँ ना, लेकिन मैं रामपुर नहीं छोड़ूंगी।
बिल्कुल। जी।
उनका ये है कि मैं रामपुर छोड़ के मैं भाग जाऊं, ताकि एक औरत है उसके कैरेक्टर को असैसिनेट करो और उनको इस तरह का टिप्पणी करो औरत के ऊपर, जो नीचे स्तर के गिरते हुए उनके बातें भाषण इस तरह रहे और समाज में वो सांसद बन के रहे, ये कैसे चलेगा? ये दोहरा, ये जो समाज में जो स्थान मिल रहा है ना, ये गलत है।
जी।
उनको पनिशमेंट मिलेगा, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। लेकिन ये, ये भी मैं आपको एक समाज में एक, एक अवगत कराना चाहती हूँ आपके माध्यम से।
जी।
मुलायम सिंह जी के पार्टी में मैं सपा में रहती, रहते हुए मैं अपने पार्टी में पराई थी और मैं चुनाव लड़ रही थी।
जी।
सिर्फ मैं ही थी, पूरी पार्टी एक हो गए आजम खान के तरफ। उस वक्त जैसे मुझसे, मुझे और कुछ टिप्पणी करने का और कुछ आजम खान साहब के पास नहीं है, क्योंकि मैं तो रिश्वत नहीं लेती हूँ, मैं तो करप्शन नहीं करती हूँ, मैं एक सच्चे समाज सेविका के रूप में मैं काम करना चाहती थी।
जी।
वहाँ पे जहाँ पे पढ़ाई नहीं है तो मैं स्कूल खोलना चाहती हूँ, जहाँ पे सड़क नहीं है तो मैं सड़क खोलना चाहती हूँ, जहाँ ब्लड बैंक नहीं तो मैं ब्लड बैंक देना चाहती हूँ, वहाँ पे अस्पताल नहीं तो अस्पताल देना चाहती हूँ।
जी।
क्या मैंने क्या किया वहाँ? तो उनको यह है कि उसके कैरेक्टर के ऊपर असैसिनेशन करो और उसको पाजे पाजे बोलो, उसको नाचने वाले बोलो, उसको अनारकली बोलो। यही नहीं है, उनके बेटा भी वैसे ही पला पोसा है, इसीलिए वही भाषा वो बेटा भी बात कर रहा है। जिस औरत को उनके माफ फोटोग्राफ से सही, लेकिन उनके जो औरत का जो पर्दा है और उस पर्दे को आप नंगा करके समाज में उसकी तस्वीर घुमाएंगे, उस औरत का स्थिति क्या होगा? फिर भी मैं जिंदा हूं, नहीं तो सिर्फ अमर सिंह जी के वजह से मैं जिंदा हूं। आज मैं आपके माध्यम से बोल रही हूं।
जी।
मुलायम सिंह जी को साढ़े तीन बजे मैंने रात में फ़ोन किया कि ऐसे मेरे तस्वीरें घूम रहे, आप कुछ करिए, कोई जवाब नहीं था। राम गोपाल यादव जी को मैंने फ़ोन किया कि मेरे तस्वीरें घुमा रहे हैं, प्लीज़ आप मुझे मदद करो, कोई जवाब नहीं था। अखिलेश को फ़ोन किया था, मदद नहीं था। अमर सिंह जी डायलिसिस में अस्पताल में थे, मैंने उनको फ़ोन लगाई तो उन्होंने अपने डायलिसिस को छोड़ के सवेरे सवेरे यहाँ पे लैंड किया और उन्होंने कहा था कि जया जी का ये प्रॉब्लम है, जनता को अवगत कराइए। उन्होंने अपने भाषण में कहा था। मैंने अमर सिंह जी को फ़ोन करके कहा कि अब मुझे जीने का कोई इच्छा नहीं है, क्योंकि मुझे जीने का हक नहीं है। जो पर्दा हटने के बाद एक इन-, इंसान को जीने का, औरत को हक नहीं था। तो उस समय पे अमर सिंह जी मदद किए, इसीलिए अमर सिंह जी को पार्टी से निकाल दिया, क्योंकि ये आजम का विश नहीं था।
जी।
आजम को विरोध में अमर सिंह जी मेरे के मदद किए मुझे और मेरे लिए समर्थन किए। तो अमर सिंह जी के लिए मुझे, अमर सिंह जी को, अमर सिंह जी मुझे मदद किए, तो अमर सिंह जी के नाम से क्या-क्या अफवाह उड़ाया।
नहीं अमर जी, इसलिए उनको भी हटा दिया। एक अमर सिंह जी का कोट है, मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप बताएँ कि क्या हुआ था। मेरे पास वक्त ज़रा कम है, लेकिन फिर भी मैं ये बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। अमर सिंह का कोट है कि जयाप्रदा आजम खान की उम्मीदवार थीं। उन्होंने कहा कि मैं नूर बानो, कांग्रेस के उम्मीदवार को अपनी हूर बानो जयाप्रदा से हराना चाहता हूँ। फिर एक जीप में उन्होंने बिठाया जिसमें कुछ पर्दे लगे हुए थे, और फिर उसके बाद जया जी बता सकती हैं कि उनके साथ क्या दुर्व्यवहार हुआ। क्या आप बता सकती हैं क्या हुआ था?
जी, ऐसा है कि देखिए, जो चीज़ें मुझे भूलना चाहिए वो बार-बार जनता के बीच में मुझे ला के रखना हुआ है। इससे अच्छा है कि कोई और प्रश्न।
चलिए, मैं बिल्कुल समझता हूँ, बिल्कुल समझता हूँ आपकी बात, लेकिन एक आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ।
या
आज हम बच्चों को ये सीख देते हैं कि लड़के लड़की बराबर हैं, लेकिन आज हम अगर महिलाओं को वो जगह, वो इज्जत नहीं दे पा रहे, और हमारे समाज में ऐसे लोग हैं जो इस तरह की बातें करते हैं, क्या करना चाहिए इस सोच के साथ और क्या करना चाहिए ऐसे व्यक्तियों के साथ?
समाज को, आने वाले पीढ़ी को इसके लिए जवाब देना ज़रूरी है। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि इस सोच को बदलने के लिए जो आज हमारे आदरणीय मोदी जी, उन्होंने खास तौर महिलाओं के लिए जो सुरक्षा का व्यवस्था करने के प्रयास कर रहे हैं और महिलाओं को हर रंग में उनको समाज में स्थान देने के लिए प्रयास कर रहे हैं, और खास तौर जो पढ़े लिखे जो गर्ल्स हैं उनको मैं ये कहना चाहती हूँ कि उनको पॉलिटिक्स में आना चाहिए, उनको एक्टिव पॉलिटिक्स में आके, क्योंकि एक अच्छे समाज के लिए ऐसे स्तर के जो गिरे हुए बातें करने वाले व्यवस्था को ख़त्म करने के लिए हिम्मत के साथ जो नए निर्माण हम लोगों को एक नए समाज को निर्माण करने के लिए ऐसे लोग हिम्मत वाले जो बहादुर नेता जो जैसे हमारे इस देश को चलाने के लिए जिस तरह मोदी जी आए हैं, वैसे मैं चाहती हूँ कि हमारे यूथ में भी ऐसे लड़कियाँ इस राजनीति में आना चाहिए।
जी। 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 जी।
और ये मत समझिए कि मैं आंसू बहाने से इसका मतलब है मैं बहुत ही मतलब डरी हुई हूँ।
नहीं, बिल्कुल नहीं।
मैं हताश नहीं हूँ, लेकिन मैं इस इस प्रक्रिया पर डंग रह गई। मैं इससे उबर, मैं नीचे, मैं इससे निकल कर नहीं आ पा रही हूँ, क्योंकि मतलब चुनाव ऐसा नहीं होता है, पूरे देश में हुआ है।
जी।
सिर्फ सिर्फ जयाप्रदा के ऊपर ही क्यों हुए? मुझे इस बात पर इस प्लेटफॉर्म में बताना नहीं बताना ये मुझे पता नहीं है। आखिर जयाप्रदा हिंदू है इसीलिए हिंदू के नाम से आजम खान टिप्पणी कर रहा है, या आजम खान मुसलमान है इसलिए मुसलमान भाई सारे इनको वोट दिया है। ये मुझे बताना है, ये मुझे सवाल का जवाब इस समाज ही देगी, इस प्लेटफॉर्म से ना सही, लेकिन इस समाज एक न एक दिन महिला के आस्था, महिलाओं की अस्मिता को जिस इंसान ने ठेस पहुंचा है, इसको जवाब कौन देंगे?
बिल्कुल।
इस मन से मैं आपके बीच में छोड़ने वाली हूँ।
जया जी, बहुत धन्यवाद, आपने अपने विचार हमसे साझा किए और हम वाकई में तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा इसलिए करते हैं क्योंकि आप मजबूती से अपने विचारधारा पर टिकी हैं। महिलाओं के सशक्तिकरण को लेकर जिस तरह से आप टिकी हैं, हम उम्मीद करते हैं कि आप इसी तरीके से आगे बढ़ते रहें। हमारी पूरी शुभकामना आपके साथ है। बहुत धन्यवाद बन रही है हमारे साथ।
शुक्रिया सर, धन्यवाद।
और बस कुछ ही क्षणों में मेरे सहयोगी पिनाज के साथ Mukhtar Abbas नकवी आपके साथ होंगे। अल्पसंख्यक का विश्वास कैसे जीते मोदी सरकार, इस पर होगी चर्चा। बन रही है हमारे साथ।